हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-03 के ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को स्टडी करने वाले हैं। MHI-03 के अंदर में जितने भी लेसन है, हर लेसन के अंदर में जो भी टॉपिक बनता है उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही साथ हम देखेंगे कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के अंदर में कौन से टॉपिक आ रखे थे और इस साल होने वाले एग्जाम के अंदर में कौन से टॉपिक आ सकते हैं। इससे बेनिफिट क्या होगा कि आपके पास दो तरह के लिस्ट बन जाएगी। एक लिस्ट जिसके अंदर में मोस्ट रिपीटेड टॉपिक होगा कि कौन सा टॉपिक सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रहा है, और दूसरा लिस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक का होगा जिससे आपको ये भी अंदाजा मिलेगा कि कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है जिसके आने के चांसेस ज्यादा रहेंगे आपके एग्जाम के अंदर में। इस वीडियो के अंदर हम साथ साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि अभी हमारे पास दो चार दस दिन जो भी बचा हुआ है उसके अंदर हम कैसे तैयारी कर सकते हैं एग्जाम की, कहाँ से स्टडी करना चाहिए, किस बुक से स्टडी करना चाहिए, नोट्स अगर चाहिए तो कहाँ से मिल सकता है। और लास्ट में हम बात करेंगे कि कैसे हम टाइम मैनेजमेंट सीख सकते हैं, क्या आंसर राइटिंग कर सकते हैं, किस तरीके से आंसर राइटिंग करें, किस तरह से हम अपना पेपर अटेम्प्ट करें जिससे हमारे एक अच्छे नंबर बन सकते हैं एग्जाम के अंदर में। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में समझते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ अपने बुक के बारे में, जो हमारी बुक है MHI-03 MA History का सेकंड ईयर का फर्स्ट बुक है, जिसके अंदर हम बात करते हैं इतिहास लेखन के बारे में, हिस्टोग्राफी के बारे में। अब देखो, इसके अंदर में नॉर्मली पढ़ा जाता है कि हिस्ट्री लिखी कैसे जाती है। आपने हिस्ट्री पढ़ी तो सही, कोई भी इवेंट पढ़ते हो, कोई भी इंसिडेंट पढ़ते हो कि ऐसे घटना घटी, ये आंदोलन हुआ, तो उस आंदोलन को कैसे एक ड्राफ्ट किया गया, कैसे लिखा गया, ठीक है, एक प्रॉपर तरीका होता है, सही सीक्वेंस में, सही तरीके से, क्रमबद्ध तरीके से, सही रीजन फैक्ट के अनुसार उसको दर्शाना, तो किस तरीके से दर्शाया जाता है उसके बारे में हम यहाँ पे सीखेंगे। और किस इतिहासकार का क्या मानना था, किस आइडियोलॉजी के हिसाब से कैसे बताया गया चीज़ों को, ये भी आपको इस बुक के अंदर पढ़ने के लिए मिलेगा। तो एक इंपॉर्टेंट बुक है। और आगे अगर आप यूजीसी net के लिए भी जाओगे तो वहां पर भी MHI-03 का जो हिस्टोग्राफी की बुक है उसका एक इंपॉर्टेंट रोल रहता है। चलिए हम यहाँ पे लेसन वाइज स्टार्ट करेंगे। आपके बुक में यूनिट वाइज दे रखा है, पर यहाँ पे हम लेसन वाइज बात करने वाले हैं। सबसे पहले हमारा पहला लेसन आता है जिसके अंदर में टॉपिक आता है आपका सामान्यीकरण क्या है, जनरलाइजेशन इसको हम इंग्लिश में बोलते हैं। देखो यहाँ पे आपका लेसन नंबर वन से लेकर लेसन नंबर जो फोर के बीच में चार चैप्टर आते हैं, मतलब चारों चैप्टर के बीच में से ना एक ना एक टॉपिक आपका एग्जाम में आएगा ही आएगा, ये कंफर्म होता है। अगर लेसन नंबर फर्स्ट से आ रहा है तो बाकी तीन में से नहीं आएगा, अगर सेकंड से आ रहा है तो बाकी तीन में से नहीं आएगा, थर्ड में से आ रहा है तो बाकी तीन से नहीं आएगा, मतलब चारों चैप्टर में से मिलाकर एक ना एक टॉपिक आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो चारों चैप्टर को आपको ध्यान से पढ़ना है और अच्छे से पढ़ना है। और इजी टॉपिक है, कोई ज्यादा टफ नहीं है। सामान्यीकरण जनरलाइजेशन होता क्या है, तो अब इसके अंदर में कोई भी टॉपिक है, किस तरीके से उसको हम दर्शाते हैं हिस्ट्री के अंदर में, किस तरीके से उसको बनाया जाता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। सेकंड चैप्टर आपका आपका आता है कारण कार्य संबंध के बारे में, कि कोई भी घटना घटा तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण है। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का, तो इसके पीछे कारण क्या है कि आपका एग्जाम आ चुका है, ठीक है, आपको इस तरह की वीडियो की जरूरत है, इसके कारण से मैं बना रहा हूँ। मेन पर्पस हमारा क्या रहेगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर मिल सके, अच्छे से आप तैयारी कर सको, आपका एग्जाम में अच्छे नंबर बन सके, आपके अच्छे परसेंटेज बन सके, जिसके कारण से हम ये वीडियो बना रहे हैं। तो यहाँ पे ये माना जाता है कि कोई भी इंसिडेंट हुआ, कोई भी घटना घटी, तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण होगा, कार्य तभी संपन्न होता है। तो यहाँ पे कारण कार्य संबंध क्या है, इस दोनों के बीच में रिलेशन किस प्रकार का है, इसको आपको दिखाना होता है। तो कोई भी घटना हम जब बात करते हैं ना हिस्ट्री के अंदर में, सिर्फ ये हो गया, अब हम बोल रहे हैं कि वो मर गया, तो यार मरने के पीछे किसी के बारे में बोल रहे हैं कि गांधी जी को गोली मार दी गई, तो गांधी जी को गोली क्यों मारी गई, उसके पीछे भी कोई रीजन होगा, कोई ना कोई पूरा इवेंट बनता होगा कि इस कारण से ऐसे ऐसे रहा होगा, ठीक है। बोलते हैं फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, तो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ क्यों, कोई रीजन है, कोई इमरजेंसी कारण है, किस तरीके से क्या इंसिडेंट रही, कौन कौन से स्टेप बाय स्टेप बिल्ड हुआ जिसके कारण से first world war second world war हमें देखने के लिए मिलता है। तो हर एक घटना के पीछे कोई ना कोई कारण होता है। तो यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर में जब भी हम इतिहास का इतिहास लेखन करते हैं तो वहाँ पे कारण कार्य संबंध के ऊपर में हमें नजर रखना होता है कि किस तरह का इंसिडेंट है, किस तरह की घटना रही है, क्या कारण रहा है इसको होने के पीछे, वो आपको बताना होता है। तो कारण कार्य संबंध ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका रहता है। अब हम बात करते हैं वस्तुपरकता और व्याख्या के बारे में, आपका थर्ड चैप्टर आता है जिसके अंदर हम बात करते हैं कि कोई भी इंसिडेंट घटा तो उसको किस तरीके से दर्शाया गया, ठीक है। कई बार आपको ने देखा होगा आजकल न्यूज़ चैनल जो हमारे नए नए न्यूज़ चैनल खुल चुके हैं, ठीक है, अगर आप केबल देखते होगे या यूट्यूब पे भी देखते होगे तो वो इस तरीके से न्यूज़ को प्रेजेंट करते हैं जिसमें आपको लगेगा ना कि पता नहीं कितनी बड़ी बात हो गई, ठीक है, कितनी बड़ी बात हो गई। जैसे अब यहाँ पे मैं कल एक न्यूज़ देख रहा था जिसमें प्रधानमंत्री ने तेजस जो थे उसको फ्लाइट किया था, उड़ाया था, ठीक है। प्रधानमंत्री खुद नहीं उड़ा रहे थे, उसके अंदर में बैठे थे, साथ में पायलट थे, वो उड़ा रहा था, ठीक है। मतलब एक पहली बात गौरवान्वित बात है कि हमारे प्रधानमंत्री हमारे देश का मेड इन इंडिया बना हुआ तेजस एयरक्राफ्ट उड़ा रहे थे, तो बहुत बड़ी बात है हमारे लिए भी और पूरे देश के लिए भी। पर बहुत सारे न्यूज़ जो चैनल थे ना, अब वो इस तरीके से दिखा रहे थे कि प्रधानमंत्री चीन पे जाके अटैक कर रहे हैं, प्रधानमंत्री पाकिस्तान पे जाके अटैक कर रहे हैं, ठीक है, इसराइल को जाके सपोर्ट कर रहे हैं। मतलब इस तरीके से ना वो पूरा एनिमेटेड करके दिखा रहे हैं और इतना ज्यादा बढ़ा के, दो मिनट का न्यूज़ था, दो मिनट का क्या, दो सेकंड का न्यूज़ है कि प्रधानमंत्री ने तेजस उड़ाया और मेड इन इंडिया तेजस था, इतना बोल के खत्म, भारत के लिए गौरवान्वित बात, इतना बोलता खत्म, पर उसको कम से कम ढाई तीन घंटे का एपिसोड बना दिया, पूरा एक अलग से एपिसोड बनाया गया उसके लिए। तो वो चीजें कितना बढ़ा चढ़ा के बताई जाती है। तो वस्तु परकता के अंदर में हम यही बात करते हैं कि किस तरीके से जो तथ्य हैं क्रमानुसार किस तरीके से प्रैक्टिस किया जाता है, ठीक है, किस तरीके से उसे प्रेजेंट किया जाता है, इसके बारे में बात की जाती है। कोई भी इंसिडेंट घटा तो उसके पीछे क्या फैक्ट है, प्रॉपर फैक्ट की जांच करना, क्रमबद्ध तरीके से प्रेजेंट करना, प्रॉपर सीरियल तरीके से। आप बताओ कोई चीज की पहले घट गई बाद में घट गई, अगर मान लो कोई चोर पकड़ाया तो आप पहले बता रहे हो कि ये हुआ वो हुआ, फालतू की चीजें ना बता करना, जो काम की चीजें वो बताया जाए क्रमबद्ध तरीके से कि पहले ये हुआ फिर ये हुआ फिर ये हुआ, उसके तरीके से बताया जाए, तो उसी को हम वस्तुपरकता के अंदर में रखते हैं। तो सामान्यीकरण, कारण कार्य संबंध, वस्तुपरकता, तीनों टॉपिक इंपॉर्टेंट है, तीनों में से कोई ना कोई एक टॉपिक बनकर आता ही आता है। चौथा चैप्टर इसी सीरीज के अंदर में आपका रहता है विचारधारा के बारे में कि विचारधारा होती क्या है। तो कोई भी एक आइडियोलॉजी है, जैसे मेरी आइडियोलॉजी है कि भैया पढ़ना है अच्छे तरीके से तो आप ये करो वो करो ये करो, इस पार्टी ने ये कर रखा है, तो मतलब जो पॉलिटिकल थॉट पे अगर हम बात करें, जैसे बीजेपी की विचारधारा है, आरएसएस की विचारधारा है, ठीक है, कांग्रेस की विचारधारा है, आम आदमी पार्टी की विचारधारा है। तो एक विचारधारा होती क्या है, किस तरीके से समाज उसके हिसाब से वर्क करता है, ठीक है, इतिहास क्या है, विचारधारा क्या है, समाज क्या है, इसके हिसाब से ही आता है। बट ये कुछ खास चैप्टर नहीं रहता है। यहाँ पे क्वेश्चन आपका इसमें ये बनकर आ जाता है, इतिहास को प्रभावित करने वाले विचारधारा कौन से हैं, ऐसे कौन से विचारधारा है जो इतिहास को प्रभावित करते हैं। देखो तो ये आपको यहाँ पे बताना होता है, पर ये कुछ खास टॉपिक नहीं रहता है। अगर आप चाहो तो यहाँ पे स्टडी कर सकते हो, पर मेनली अगर क्वेश्चन बनकर आता है ना तो पहले तीन चैप्टर में से कोई ना कोई क्वेश्चन बनकर आता है। और जो आपका न्यू सिलेबस है ना, अपडेटेड सिलेबस है एमएचआई और MA History का, उसके अंदर में ये हिस्ट्री के जितने भी टॉपिक है ना वो बहुत अच्छे तरीके से दिखा रखा है। तो आपके लिए एक प्लस पॉइंट रहेगा अगर आप नए सिलेबस से भी स्टडी कर रहे हो तो, ठीक है। एम एच आई एक सौ तीन के से बुक से, पर अभी एम एच आई एक सौ तीन की बुक मार्केट के अंदर में आई नहीं है। तो नेक्स्ट ईयर अगर आपका सिलेबस कंप्लीट भी हो जाता है ना, तो मैं सजेशन ही करूँगा आप सभी स्टूडेंट्स को कि एम एच आई एक सौ तीन से जरूर पढ़ना, क्योंकि आपके net के अंदर में बहुत हेल्पफुल होगा। उसके अंदर में बहुत अच्छे तरीके से आपके टॉपिक को एक्सप्लेन कर रखा है, ठीक है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक रिक्वेस्ट आप सभी व्यूअर्स ये भी रहेगा कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर करें। The E nub के ऊपर में आपको बहुत सारी यूजफुल वीडियोस मिलने वाली है MA History से रिलेटेड, और नब इन्फो पे आपको IGNOU से रिलेटेड जितना भी अपडेट है, चाहे आपके एग्जाम का अपडेट हो, चाहे आपके असाइनमेंट का अपडेट हो, वो भी टाइम टू टाइम यहाँ पे मिलने वाला है। अगर मैं बात करूँ अभी थोड़ा सा वीडियो को आगे बढ़ाते हुए कि किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए एग्जाम की, कहाँ से स्टडी करें तो आपके लिए बेटर रहेगा। यहाँ पे एक चीज़ ये रहता है, देखो इतना टाइम नहीं है आपके पास कि आप जाओ IGNOU की बुक स्टडी करना स्टार्ट कर दो, फर्स्ट चैप्टर से स्टडी करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, वो बेनिफिट नहीं है। इस वीडियो को बनाने का मोटिव भी मेरा यही है कि पूरे बुक के अंदर में आपके मान लो MA History MHI-03 के अंदर में टोटल 50 प्लस टॉपिक है, तो 50 प्लस टॉपिक है तो आप एक एक चैप्टर को जाके 50 टॉपिक नहीं पढ़ सकते ना। आपको अगर आइडिया मिल जाए कि अच्छा ये वाला चैप्टर के अंदर में टॉपिक है, ये वाला चैप्टर के अंदर में टॉपिक है, और ये वाला चैप्टर का जो टॉपिक है ना इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी मैंने बताया ये आपका एक से लेके तीन तक के बीच में जो चैप्टर है ना, इसमें से तीनों में से कोई ना एक ना एक क्वेश्चन बनकर आना है, कंपलसरी है। आप कोई सा भी पेपर उठा के देख लो लास्ट पांच साल का, तो आपको पता चल जाएगा कि एक ना एक टॉपिक बार बार आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे इस बार भी आएगा, आपका कंफर्म है, तो आप उसको स्टडी करके चलोगे, जिससे आपका टाइम बचेगा, ठीक है। आप अच्छे से स्टडी कर पाओगे, प्रॉपर टाइम इन्वेस्ट कर पाओगे अपनी चीजों पे। और इन सभी चीजों के लिए सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करना शुरू कर दो। पीक्यूवाई जो आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर होता है उसको जितना ज्यादा अटेम्प्ट कर सको ना उसको करो। The E nub के ऊपर में आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में वीडियोस मिल जाएंगी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की, उसको भी जाके देख सकते हो। और उसके लिए आप चाहो तो The E nub को थैंक्स पे कर सकते हो, ठीक है, जो भी आपका अमाउंट हो आप भी पे कर सकते हो अपनी फॉर सेटिस्फेक्शन के लिए और हमारे सपोर्ट के लिए, वो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और आगे बढ़ते हैं, डिटेल में समझते हैं। चैप्टर नंबर फिफ्थ की मैं बात करूँ तो जहाँ पे आता है यूनानी रोमन परंपरा के बारे में हम बात करते हैं। यूनानी रोमन परंपरा है क्या? तो यहाँ पे आता है हेरोडोटस के बारे में पूछा जाता है। हेरोडोटस, थुसीसाइड और लीवी जैसे जो इतिहासकार थे उनके बारे में आता है कि ये किस तरह की इनकी विचारधारा रही। इसमें क्वेश्चन ये बनकर आ जाता है कि इतिहास लेखन में यूनानी जो रोमन परंपरा है उसके बारे में बताइए। क्वेश्चन ये बनकर आ जाता है, ठीक है। इतिहास लेखन के अंदर में यूनानी रोमन परंपराओं के बारे में बताइए, क्या माना जाता है। यूनानी रोमन परंपरा के जो इतिहासकार थे, यूनान के इतिहासकार थे या रोमन के रोमन के इतिहासकार थे, रोम के इतिहासकार थे, उनकी क्या आइडियोलॉजी थी, क्या अवधारणा थी, किस तरीके से उन्होंने इतिहास को प्रेजेंट किया, किस तरीके से बताया, ये क्वेश्चन बनकर आता है। तो ये वाला चैप्टर भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा चैप्टर नंबर फाइव के अंदर में। यहाँ पे आपको हेरोडोटस को सही से पढ़ के जाना है, थूसीसाइड को सही से पढ़ के जाना है, थूसीदेसिस या थूसीसाइड भी बोला जाता है, तो थूसीदेसिस जो यहाँ पे लिखा हुआ है इसको सही से पढ़ के जाना है, और लीवी के बारे में थोड़ा सा आपको सही से जानकारी लेके जाना है, जिसके बाद आप अच्छे से इसको एक्सप्लेन कर पाओगे। अब यहाँ पे ये रहता है ना, आप एक लिस्ट प्रॉपर बना लो कि कौन से इतिहासकार यूनानी इतिहासकार थे, कौन से इतिहासकार रोमन इतिहासकार थे, और दोनों के अंदर में क्या डिफरेंस था, किस तरह से उन्होंने अपनी विचारधारा प्रेजेंट करी, ये इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आएगा कि यूनानी इतिहासकारों के द्वारा क्या बोला गया है, दोनों के अंदर में क्या अंतर है, क्या मतभेद है, ठीक है, किस तुलनात्मक तौर पर अध्ययन कीजिए, तो वो आपको प्रॉपर बताना होता है। तो दोनों को आपको ना तुलनात्मक तौर पर ही स्टडी करना है। यूनानी जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या बोला, ठीक है, वहीं पे रोमन जो इतिहासकार थे उन्होंने क्या प्रेजेंट किया रोम को लेकर, ठीक है, किस तरह से इतिहास के अंदर में व्यक्त किया चीज़ें, अपनी अवधारणा किस तरह से रखी है, उसको एक्सप्लेन करना है। और तुलनात्मक तौर पर स्टडी करोगे ना तो दोनों को कंपेयर करना आपके लिए ईजी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं चैप्टर नंबर सिक्स की ओर। चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर हम बात करते हैं पारंपरिक चीनी इतिहास लेखन के बारे में। ये भी चैप्टर इंपॉर्टेंट है। अगर मान लो इसमें से क्वेश्चन बन रहा है तो इसमें से नहीं बनेगा, इसमें से बन रहा है तो इसमें से नहीं बनेगा, ठीक है, दोनों में से एक में से ना एक क्वेश्चन बनकर आता ही है। अब जब हम चीनी इतिहास लेखन के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहला टॉपिक आता है आपका कन्फ्यूशियसवाद के बारे में, और दूसरा टॉपिक आपका आता है चीन में इतिहास लेखन या पारंपरिक चीनी इतिहास लेखन के बारे में। देखो, जब हम कन्फ्यूशियस के बात के बारे में बात करते हैं तो एक तरह से ना ये आइडियोलॉजी थी कन्फ्यूशियसवाद का, जिसको चीन के अंदर में एक धर्म के तौर पे माना जाता है। बट ये कोई धर्म नहीं है, एक आइडियोलॉजी थी, अवधारणा थी कि उसने ये बोला, पर चीन के अंदर में इसको एक आइडियोलॉजी के तौर पे ना मानकर एक धर्म के तौर पे देखा जाता है। अब कन्फ्यूशियसवाद है क्या, तो यहाँ पे कहा जाता है कि इसके अंदर में मानवता को महत्व दिया जाता है कि मानवतावाद है क्या, ठीक है, ह्यूमैनिटी है क्या, उसको इंपॉर्टेंस दी जाती है। साथ ही साथ मनुष्य को केंद्र बिंदु माना जाता है, ठीक है, यहाँ पे ईश्वर शक्ति या देवी शक्ति को केंद्र बिंदु मानने से इनकार करते हैं। जैसे आज हम अपने भारत के अंदर में हर चीज का श्रेय हम कहीं ना कहीं भगवान को देते हैं, कुछ अच्छा हुआ तो भगवान ने किया, कुछ बुरा हुआ तो भी भगवान ने किया, कोई जिंदा है तो बोलते भगवान आपके कारण से जिंदा है, कोई मर गया तो बोलते आपने भगवान क्या कर दिया। तो हम कहीं ना कहीं देवी शक्तियों को श्रेय देते हैं। पर कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में मनुष्य जो ह्यूमन है ना, उसको इंपॉर्टेंस दी जाती है, उसको केंद्र बिंदु माना जाता है, और ह्यूमन को ही ना केंद्र बिंदु में मानकर सारी घटनाएं घटती है। इस तरीके से यहाँ पे कन्फ्यूशियसवाद के अंदर में दिखाया गया। और जब हम चीन के, यहाँ पे तो कन्फ्यूशियसवाद आपको समझ में आया, एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा। इसी के अंदर में एक टॉपिक ये भी बनता है कि चीन का जो पारंपरिक इतिहास लेखन है या चीन का इतिहास लेखन है उसको बताइए। तो चीन के पारंपरिक इतिहास लेखन के अंदर में कन्फ्यूशियसवाद का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है, जिसके अंदर में ये बात की गई कि जो प्राचीन चीन का इतिहास है ना उसको एक्चुअल दर्शाया जाए, ठीक है, ऐसा नहीं हो कि फैब्रिकेटेड दिखा दिया, एकदम कुछ भी मनगढ़ंत बनाकर दिखा दिया, वहां पे प्रॉपर तरीके से एक्चुअल दिखाया जाए, किस तरीके से लोगों के अंदर में अपनी जो इतिहास है उसको ऊपर लेकर जागरूक किया जाए, इसके बारे में बात की जाती है। तो चीन का लेखन का विकास किस प्रकार से हुआ, पारंपरिक लेखन प्रक्रिया किस प्रकार की है, ठीक है, और पारंपरिक इतिहास लेखन किस प्रकार का चीन का, ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये वाले चैप्टर को भी आपको थोड़ा सा पढ़ना है, कन्फ्यूशियसवाद के ऊपर टाइम देना है या चीन में इतिहास लेखन के ऊपर में थोड़ा सा टाइम देना है, जिससे आपके अच्छे नंबर।
बन सकते हैं अगर आपके एग्जाम में आते हैं तो। चलिए अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सेवन, जहां पे हम बात करते हैं प्राचीन भारत में इतिहास लेखन की परंपराओं के बारे में। प्राचीन भारत में इतिहास लेखन किस प्रकार से हुआ, देखो यहाँ पे मैंने आपको कई सारी बुक्स में पढ़ा रखा है, कई सारे टॉपिक में बता रखा है कि भारत के इतिहास लेखन को लेकर एक गलतफहमी थी। जितने भी इतिहासकार आए ना, चाहे आप अरब के इतिहासकार की बात कर लो, चाहे जो ईस्ट इंडिया कंपनी के उस समय जो अधिकारी लोग थे जो इतिहास लिख रहे थे भारत का, उनके बारे में बात कर लो, या कोई दूसरा यात्री वृत्तांत भी हुआ तो उसके लेकर ना कई सारे गलतफहमियां भारत को लेकर, जिसमें यह माना गया कि भारत का एक प्रॉपर इतिहास है ही नहीं, ठीक है, यहाँ पे कोई लेखन परंपरा नहीं थी, कोई लेखन विधि नहीं थी भारत की। और अगर भारत के लोगों से किसी भी चीज़ों के बारे में पूछा जाता तो, तो मनगढ़ंत कहानियां सुनाते थे, उनको तिथि का, डेट, डेट का प्रॉपर ज्ञान नहीं था, नॉलेज नहीं था, ये मानना था, ठीक है। कई सारे इतिहासकारों ने इसके ऊपर में प्रश्न उठाया भारत के इतिहास लेखन को लेकर। बट अगर आप एक्चुअल मायने में देखो तो भारत का जो इतिहास लेखन है वो बाकी विश्व के मुकाबले में कहीं ज्यादा आगे है। बट कुछ ये चीजें कह सकते हैं कि दो देखने का तरीका या प्रेजेंट करने का तरीका वो अलग है, ठीक है, ये चीजें रह सकती हैं। अब भारत के अगर इतिहास लेखन की बात की जाए तो महाभारत, रामायण जैसे काव्य हैं, पुराण है अपने पास में, ठीक है, उपनिषद है अपने पास में, ठीक है, बहुत सारे वेद हैं, ठीक है, तो वेद, पुराण, उपनिषद इतने सारे भरे पड़े हैं, स्मृतियां बहुत सारी भरी पड़ी हैं, ठीक है, तो जिसका पूरा संपूर्ण ज्ञान है भारत के बारे में। पर लोगों के पास जो ये नॉलेज है ना, वो कहीं ना कहीं स्टोरी रूप में है, ठीक है। आज हमारे घर में मम्मी पापा पढ़े लिखे नहीं भी हैं, मान के चलते हैं दादे दादी पढ़े लिखे नहीं भी है किसी के घर में, फिर भी वो रामायण के बारे में जानते हैं, फिर भी वो महाभारत के बारे में जानते हैं। बहुत सारे जो दुर्गा चालीसा होगा या बहुत सारे जो ऐसे पाठ होंगे ना, वेद पाठ, वो कंठस्थ से याद है उनको। इसका रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं उनके पूर्वज या उनके पूर्वज कहानी के फॉर्म में ना धीरे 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 उनके माइंड में सेट करते चले गए। अब हमसे पूछा जाता है कि राम जी का जन्म क्या हुआ था, यार डेट ऑफ बर्थ किसी को याद थोड़ी ना है कि राम जी का जन्म कब हुआ, तो भैया द्वापर में हुआ, त्रेता में हुआ, इस तरीके से हम बोलते हैं, ठीक है। तो प्रॉपर हम ना युग के अंदर में पूरे टाइम पीरियड को युग के अंदर में रख के चलते हैं कि द्वापर में ये हुआ, त्रेता में ये हुआ, ठीक है, हम ये मानकर चलते हैं। पर जो आज के आधुनिक इतिहासकार है ना, उस डेट को वैलिड करते हैं कि अच्छा 20 जुलाई इतने को ये हुआ, ठीक है, 5 अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे को इसका जन्म हुआ, इस तरीके से मतलब ये डिफाइन किया जाता है। तो इस तरह से भारत के इतिहास को देखा जाता है। जो आधुनिक इतिहासकार है वो भारत के इतिहास को जुटलाते हैं कि भारत के पास कोई अपना प्रॉपर एक इतिहास नहीं है, हिस्ट्री नहीं है, उनको लिखने की विधि नहीं थी। कई सारे अरबी इतिहासकार जो अरब के इतिहासकार थे, ठीक है, इंडो फारसी इतिहासकार थे, उनका भी यही मानना था। पर अगर भारत के इतिहास को देखा जाए तो लेखन विधि के अंदर में काफ़ी सारे उपनिषद मिलेंगे आपको, वेद मिलेंगे, महाकाव्य मिलेंगे, रामायण महाभारत जैसे काव्य मिलने के देखने के लिए मिल जाएंगे आपको, ठीक है। तो बहुत सारा बड़ा एक ह्यूज पूरा वो है, पर यहाँ पे मेन करता है कि किस तरीके से हम प्रेजेंट कर रहे हैं किसी चीज़ को, कितना दिखाना चाहते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट रखता है, ठीक है। समझ में आता है चैप्टर नंबर सेवन। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही बनकर आता है कि भारत, प्राचीन भारत में इतिहास लेखन का क्या इंपॉर्टेंस रहा, किस तरीके से प्राचीन भारत का इतिहास लेखन है, वो आपको बताना होगा।
चैप्टर नंबर एट जहाँ पे हम बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास लेखन पश्चिमी के बारे में, ठीक है। मध्यकाल के अंदर में पश्चिमी जो लेख इतिहास लेखन था उसके अंदर में किस तरीके से इतिहास लिखा जाता था, मध्यकाल के अंदर में इतिहास लेखन पश्चिम के अंदर में, वेस्ट पश्चिम के अंदर में किस तरीके से इतिहास लेखन होता था। तो यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन बनकर जो आता है ना कि मध्यकाल के अंदर में इतिहास लेखन के अंदर में तो ईसाई इतिहास लेखन किस प्रकार से लिखा गया, ईसाई धर्म के अंदर में जो ईसाई लोग थे उनके द्वारा इतिहास को कैसे प्रेजेंट किया गया। तो यहाँ पे देखो पॉप को और ईसाई धर्म के जो लोग थे ना, अपने धर्म को सुपीरियर मानकर उनके थ्रू से हिसाब से प्रेजेंट किया जाने लगा इतिहास को, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन यही रहता है कि मध्यकाल के अंदर में जो ईसाई धर्म था उसके अंदर अंतर्गत किस तरह से इतिहास को लिखा जाने लगा, ये आपको बताना होता है। इसके अंदर में कुछ क्वेश्चन और भी बनकर आते हैं कि मध्यकालीन यूरोप में इतिहास लेखन किस प्रकार से होता था, यूरोप के अंदर में इतिहास किस तरीके से लिखा जाता था, ठीक है। धार्मिक आधार पर बताइए या धर्मनिरपेक्षता के आधार पर इतिहास लेखन यूरोप में अंदर में किस तरीके से होता था, ये भी क्वेश्चन बनकर आ जाता है। अगर यूरोप में धार्मिक आधार पर इतिहास लेखन की बात की जाएगी तो ईसाई इतिहास लेखन को भी आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा, और अगर आप धर्मनिरपेक्षता के आधार पर भी पूछा जाएगा तो भी आपको ईसाई ईसाई इतिहास लेखन को आपको बताना होगा। इतिहास ईसाई इतिहास लेखन से तात्पर्य क्या है कि जो लोग ईसाई थे कहीं ना कहीं वो अप्रिसिएट करते थे अपने धर्म को, कहीं ना कहीं अपने धर्म को सुपीरियर मानते थे, तो उनके थ्रू क्या आइडियोलॉजी थी, किस तरीके से व्यक्त किया गया इतिहास को, उसको यहाँ पे बताना होता है, ठीक है। अगला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर नाइन, जहां पे हम बात करते हैं मध्यकालीन इतिहास लेखन और अरबी और फारसी शैली के बारे में कि फारसी और अरबी शैली क्या है, किस तरीके से इतिहास लेखन किया जाता था मध्यकालीन टाइम पीरियड के अंदर में। तो यहाँ पे बात करोगे तो यहाँ पे एक सिंपल सा क्वेश्चन यही बनकर आता है कि अरबी इतिहास लेखन है क्या, अरब के अंदर में इतिहास लेखन किस तरीके से लिखा जाता था, अरब की जो प्रारंभिक इतिहास लेखन परंपरा है वो क्या थी, ये बताना है, ठीक है। तो कुछ खास क्वेश्चन नहीं रहता है, पर अगर नॉर्मली अगर आप देखोगे ना तो चैप्टर नंबर सेवन से लेकर ना चैप्टर नंबर सेवन से लेकर चैप्टर नंबर टेन तक के बीच में कोई एक ना एक क्वेश्चन बनकर आता है। अगर पूछा जा रहा है कि प्राचीन भारत का इतिहास लेखन बताओ तो सिर्फ भारत के बारे में बात करेगा, अगर पूछा जा रहा है कि यूरोप के बारे में बताओ तो यूरोप के बारे में बात करेगा, ठीक है। अगर पूछा जा रहा है कि अरब के बारे में बताओ, फारसी के बारे में बताओ, तो यहाँ पे सिर्फ फारस के बारे में पूछा जाएगा या फिर इंडो पारसियन के बारे में भी पूछा जाएगा। तो ये टोटल सात, आठ, नौ और दस, ये टोटल चार चैप्टर का मिलाकर एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनकर आता है, क्योंकि चारों चैप्टर का जो है ना सिर्फ लोकेशन अलग अलग है, क्वेश्चन का पैटर्न सेम रहेगा, ठीक है। प्राचीन भारत का इतिहास लेखन के बारे में बताओ, यूरोप के इतिहास लेखन के बारे में बताओ, ठीक है, या फिर अरबी और फारसी जो इतिहास लेखन परंपरा थी उसके बारे में बताओ, या फिर इंडो पारसियन इतिहास लेखन की परंपराओं के बारे में बताओ। तो चारों चैप्टर के अंदर में ऑलमोस्ट सिमिलर क्वेश्चन बनकर आते हैं, पूछने का तरीका सेम होता है, क्वेश्चन के आंसर बस चेंज होने वाले, तो उसको आपको थोड़ा सा पढ़ के चलना पड़ेगा। चैप्टर नंबर टेन के अंदर में जो क्वेश्चंस बनकर आते हैं इंडो पर्शियन और मध्यकालीन इतिहास लेखन के बारे में आता है, जिसके अंदर में एक क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि सल्तनत काल के अंदर में प्रमुख इतिहासकार कौन थे। अब इंडो पार्शियन के अंदर में हम सल्तनत काल को भी काउंट करके चलते हैं, और सल्तनत काल के अंतर्गत जो भी इतिहासकार है उन्होंने क्या लिखा, किस तरीके से व्यक्त किया, कौन कौन से प्रमुख इतिहासकार रहे सल्तनत काल के अंतर्गत, ये आपको बताना होता है, ठीक है। चैप्टर नंबर टेन आपका यहाँ पे खत्म होता है, और ये जो चार चैप्टर है ना, इनमें से एक ना एक टॉपिक आपके एग्जाम में बनना तय रहता है।
आगे बढ़ते चैप्टर नंबर इलेवन की ओर। देखो चैप्टर नंबर इलेवन के अंदर में जो हमारा चैप्टर है उसका नाम है स्थानीय इतिहास के बारे में हम बात करते हैं। यहाँ पे तीन छोटे छोटे टॉपिक बनकर आते हैं और तीनों टॉपिक का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं एग्जाम के अंदर में टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पे पूछा जाता है, कई बार मेन क्वेश्चन के अंदर में भी आता है कि मौखिक इतिहास लेखन क्या है, ठीक है, सूक्ष्म इतिहास लेखन क्या है और स्थानीय इतिहास लेखन क्या है। अब देखो मौखिक इतिहास लेखन क्या होता है, तो भारत के लोगों के पास में जो अपना इतिहास है ना, ज्यादातर लोगों के पास में, ठीक है, वो मौखिक तौर पर ही है, ठीक है, उनके दिमाग में फिट है कि भैया इस तरीके से रामायण हुआ था, इस तरह से महाभारत हुआ था, ये चीज इस तरह से हुआ था, ये राजा वहां के थे, वो चीज यहाँ की थी, तो मौखिक आधार पर ही इतिहास को जानते हैं, ठीक है। सूक्ष्म इतिहास क्या होता है कि एक छोटा सा दायरा जहां पे एक परिवार के बारे में बात करते हो, एक व्यक्ति के बारे में बात करते हो, एक गांव के बारे में बात करते हो, एक कस्बे के बारे में बात करते हो, तो एक छोटे से दायरे को हम प्रॉपर डिटेल में जब आप स्टडी करते हो ना, तो उसी को हम यहाँ पे सूक्ष्म इतिहास कहते हैं। स्थानीय इतिहास क्या होता है कि एक प्रॉपर लोकल शहर या फिर जो गांव कस्बा है ना उसके बारे में स्टडी करना, ठीक है, आसपास के एरिया के बारे में स्टडी करना, तो उसको हम स्थानीय इतिहास के तौर पे हम बात करते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो ये वाले जो तीनों टॉपिक है ना, कई बार टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के अंदर में आता है, तो इसको आप टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन के तौर पर भी तैयारी कर सकते हो। दस नंबर का टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन होता है, अच्छे रहते हैं, कई बार अच्छे नंबर के लिए बहुत यूजफुल रहते हैं, तो आप उसके लिए भी तैयारी कर सकते हो। और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के अंदर में भी, प्राइम क्वेश्चन के अंदर में भी आता है, तो आपको प्रॉपर तरीके से इसको स्टडी करके चलना होगा। चैप्टर नंबर ट्वेल्व जहां पे हम बात करते हैं प्रत्यक्षवादी परंपरा के बारे में, इंपॉर्टेंट चैप्टर है। प्रत्यक्षवादी अगर हम परंपराओं के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो टॉपिक आपके बनकर आते हैं। पहला तो ये रहता है कि प्रत्यक्षवादी परंपरा है क्या, प्रत्यक्षवादी परंपरा कहते किसे हैं। अब देखोगे यहाँ पे प्रत्यक्षवादी परंपरा या ऑगस्ट कॉन्त कॉन्त के द्वारा यहाँ पे जो विचारधारा थी ना प्रत्यक्षवादी परंपरा की, वो ऑगस्ट कॉन्त के द्वारा में ये दी गई थी प्रत्यक्षवादी परंपरा की। अब देखो प्रत्यक्षवादी परंपरा का ये मानना होता है कि रियलिटी में एग्जिस्ट करता हो, सच में हो, प्रत्यक्ष रूप से वो हो चीजें, जैसे कोई भी घटना घटी तो वो घटी है रियलिटी में या नहीं घटी है, ये चीजें देखी जानी, ठीक है। आप उसको अनुभव कर सको, उसको प्रेजेंट मतलब साक्षात तौर पर देख सको चीजों को, ऐसे रियलिटी में हो, तो उसको हम प्रत्यक्षवादी तौर पर मानते हैं। अब अनुभववाद क्या होता है, जहां पे आपको जिस चीज का एक्सपीरियंस हो, जिस चीज को आपने देखा हो, साक्षात देखा हो कि हाँ इस तरीके से ये चीज हुई, तो उसको हम अनुभववाद के तौर पे देखते हैं, ठीक है। जो अनुभववाद की परंपरा का जो दृष्टिकोण है लियोफोर्ड रानके के द्वारा दिया गया था, ठीक है। लियोफोर्ड रानके के रानकेवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत इसको रखा जाता है। कई बार क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि लियोफोर्ड रानके का इतिहास के अंदर में रानकेवादी दृष्टिकोण क्या है उसको बताइए। तो रानकेवादी जब आप बात करोगे ना रानकेवादी दृष्टिकोण का या लियोफोर्ड रानके के दृष्टिकोण के बारे में, तो वहां पे आप बात कर रहे हो अनुभववाद के बारे में, ये अनुभवात्मक तौर पे हम वहां पे बात करते हैं। यहाँ पे अगर मान लो लियोफोर्ड रानके नहीं लिखा रहा है और यहाँ पे अनुभववाद के बारे में लिखा रहा है कि अनुभववाद को समझाइए कि अनुभववाद होता क्या है, तो भी आपको लियोफोर्ड रानके के बारे में ही बताना है। और अगर क्वेश्चन बनकर आ रहा है कि लियोफोर्ड रानके के जो विचारधारा है उसको बताइए, रानकेवादी दृष्टिकोण को बताइए, तो भी यहाँ पे अनुभववाद को ही बताना है, क्योंकि दोनों सिमिलर हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है।
और जो प्रत्यक्षवादी परंपरा का जो विचारधारा है ना, ऑगस्ट कांत के द्वारा दी गई थी, तो वो भी आपको नाम भी याद करके चलना है कि ऑगस्ट कांत के द्वारा प्रत्यक्षवादी परंपरा का विचारधारा व्यक्त किया गया था। और वहीं पे अनुभववाद या अनुभवात्मक जो विचारधारा है वो लियोपोल्ड रानके के द्वारा रानकेवादी दृष्टिकोण के अंतर्गत दिया गया था। चैप्टर नंबर थर्टीन की ओर बढ़ते हैं, जहां पे हम बात करते हैं शास्त्रीय मार्क्सवादी परंपरा के बारे में, जहां पे क्वेश्चन बनकर ये आता है कि इतिहास के संदर्भ में मार्क्सवादी सिद्धांत है क्या, जो मार्क्सवाद की विचारधारा है वो किस प्रकार से इतिहास के संदर्भ में रखा गया, ठीक है, क्या मानना था लोगों को, ठीक है, ये आपको यहाँ पे बताना होता है चैप्टर नंबर थर्टीन के अंदर में। क्वेश्चन अच्छा रहता है, क्वेश्चन कई बार ये भी बनकर आता है इसके अंदर में कि मार्क्सवादी और समाजवादी जो विचारधारा है, समाजवादी विचारधारा के बारे में आपको पता होगा, जहाँ पे समाज के बारे में हम बात करते हैं कि किस तरह से सभी लोगों का समान रूप से कल्याण हो, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसके वाले चैप्टर के अंदर में ये भी क्वेश्चन बनकर आता है कि मार्क्सवादी सिद्धांत और जो समाजवादी सिद्धांत है उसके अंदर में क्या डिफरेंस है, तुलनात्मक आधार पर बताना होता है, किस तरीके से इतिहास लेखन के अंदर में वर्क करता है, ये आपको बताना होता है। तो मार्क्सवादी और समाजवादी क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। अगला चैप्टर आता है आपका अनाल स्कूल का। अनाल स्कूल है क्या, तो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ पे हम किसी स्कूल के बारे में बात नहीं कर रहे, एक तरह से आप ये मान के चलो एक पत्रिका थी जो अनाल स्कूल के अंतर्गत प्रिंट की जाती थी और कुछ इतिहासकारों का समूह इस स्कूल के लिए वर्क करता था जिनकी खुद की एक विचारधारा थी, और किस तरीके से इतिहास के अंदर में जो इतिहासकार था ना उस समूह के अंदर में एक मतभेद पैदा करता है अनाल स्कूल के द्वारा। जितनी भी विचारधारा थी ना वो एक नए तौर पर एक नए स्टडी एंगल के साथ में आती है कि इस चीज को इस तरीके से देखना है, ये यहाँ पे की गई। अनाल स्कूल की विचारधारा किसके द्वारा दी गई थी, तो मार्क ब्लॉक और लुई फेब्रिक के द्वारा यहाँ पे अनाल स्कूल की विचारधारा उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में रखी गई थी। उन्नीस सौ उनतीस के अंदर में अनाल स्कूल की विचारधारा आई थी मार्क ब्लॉक और लुई फेब्रिक के द्वारा यहाँ पर लाई गई थी, ठीक है। चैप्टर नंबर फिफ्टीन जहाँ पे हम बात करते हैं मार्क्सवादी दृष्टिकोण के बारे में। पश्चिमी मार्क्सवादी इतिहास लेखन के बारे में आ जाता है क्वेश्चन यहाँ पर बनकर कि पश्चिम का जो मार्क्सवाद है ना, पश्चिम का मार्क्सवाद, वो उसका इतिहास लेखन बताइए किस तरीके से लिखा जाता है पश्चिम के मार्क्सवाद का। तो यहाँ पे क्वेश्चन दो तरीके के बनकर आते हैं। एक तो पहला आ जाता है पश्चिम मार्क्सवाद है क्या, पश्चिम के देशों के अंदर में मार्क्सवाद की विचारधारा किस तरह से विकसित हो रही थी, किस तरह से मार्क्सवाद की विचारधारा ग्रो करी, ये रहता है क्वेश्चन बनकर आता है। या फिर क्वेश्चन ये बनकर आता है कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवाद की विचारधारा क्या थी। अब देखो यहाँ पे ना जो सेकंड वर्ल्ड वॉर हुआ, सेकंड वर्ल्ड वॉर से ना मार्क्सवाद की विचारधारा काफी हद तक परिवर्तित हुई। इसका रीजन ये था ना कि सेकंड वर्ल्ड वॉर से पहले मार्क्सवाद ने ये प्रिडिक्ट किया, एक कल्पना करी या फिर वो लोगों के सामने ये बताया कि देखो ये चीज ऐसे ऐसे परिवर्तित करते हैं तो युद्ध नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, ऐसा होगा, फलाना ठिकाना, बहुत सारी चीजें की गई। पर उसके बाद ना एक नया फेज शुरू हो जाता है सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद मार्क्सवाद का, क्योंकि जितनी भी चीजें प्रिडिक्ट की गई थी ना कि ये चीज ऐसे होने वाली, ये चीज ऐसे होने वाली, वो सारी चीजें घटित नहीं होती और सब कुछ उल्टा में देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे एक नया फेज था मार्क्सवाद का, जिसको हम पश्चिमी मार्क्सवाद के तौर पे दिखाते हैं, या फिर द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मार्क्सवाद की विचारधारा में क्या परिवर्तन रहा उसके तौर पे यहाँ पे हम लेके चलते हैं, ठीक है, समझ में आता है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर सिक्सटीन, जहाँ पे हम बात करते हैं।
उत्तर आधुनिक हस्तक्षेप के बारे में, आधुनिकतावादी हस्तक्षेप के बारे में। अब यहाँ पे दो टॉपिक रहते हैं, उत्तर आधुनिकतावाद और आधुनिकतावाद परंपरा के बारे में, ठीक है। क्वेश्चन ये भी बनकर आता है, दोनों टॉपिक को जोड़कर पूछा जाता है, उत्तर आधुनिकतावाद और आधुनिकतावादी जो विचारधारा उसके अंदर में डिफरेंस क्या है, किस तरीके से दोनों के अंदर में डिफरेंस आता है। तो देखो उत्तर आधुनिकतावाद के बारे में अगर आप बात करें तो एक तरह से विकसित समाज के बारे में हम बात करते हैं, प्रॉपर तरीके से विकसित समाज हो चुका है, जिसकी जो विचारधारा है ना मिशेल फूको और जैक देरिदा के द्वारा यहाँ पे दिया गया था, ठीक है। मिशेल फूको उत्तर आधुनिकतावाद की जो विचारधारा है मिशेल फूको और जैक दरीदा के द्वारा यहाँ पे इस विचारधारा को विकसित किया गया था। इसके अंदर हम बात करते हैं विकसित समाज के बारे में कि किस तरह का समाज है, किस तरीके से विकसित होता जा रहा है। और जब हम बात करते हैं ना, यहाँ पे क्वेश्चन भी बनकर आता है, ये जो आपका क्वेश्चन बनकर आएगा वो आधुनिकतावाद तथा उत्तर आधुनिकतावाद से रिलेटेड यहाँ पे क्वेश्चन बनकर आता है, ठीक है। तो दोनों को आपको पढ़ के चलना है। उत्तर आधुनिकतावाद मतलब एक टाइम पीरियड बीत चुका और उसके आगे के समय के बारे में बात करते हैं, ठीक है। आप जैसे कहते हैं ना प्री वर्जन, प्री प्लेयर है, प्रो प्लेयर है, तो प्रो प्लेयर के यहाँ पे प्रो आधुनिकतावाद, एक समय बीत चुका है, पूरा समाज विकसित हो चुका है और जो आधुनिकतावादी के दौर चल रहा है, धीरे धीरे विकसित हो रहा है, तो किस तरह से विचारधारा दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या है वो उसको यहाँ पे दिखाना होता है, ठीक है। चैप्टर नंबर सेवेंटी जहाँ पे हम बात करते हैं इतिहास में लिंग भेद के बारे में। लिंग भेद के बारे में तो आपने बहुत सुना होगा भैया, ये लड़का है ये लड़की है, ठीक है। तो ये चीज़ है, लिंग भेद है क्या और इतिहास के अंदर में किस तरीके से उसको प्रेजेंट किया जाता है। तो यहाँ पे टॉपिक जो बनकर आता है ना, दो टॉपिक रहता है। सबसे पहला टॉपिक आपका यही आता है महिलावादी इतिहास लेखन को, कि जो भी फेमिनिस्ट थे उन्होंने किस तरीके से महिलाओं का इतिहास प्रेजेंट किया। आप देखोगे भारत के अंदर में महिलाओं का इतिहास एक बड़ा इतिहास देखने के लिए मिल जाता है, बट हर एक इतिहासकार के द्वारा ये अलग अलग तरीके से उसको प्रेजेंट किया गया है। कुछ ने महिलाओं का इतिहास को बहुत वाइड दिखाया कि किस तरीके से क्या चीज़ें रही हैं, कुछ ने उसको दबाने की कोशिश की है या फिर उस तरह की चीज़ें नहीं देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो अब यहाँ पे महिलाओं के इतिहास की अगर बात करोगे तो भारत की आज़ादी के अंदर में उतना ही हक था, मतलब उतना ही बड़ा, मतलब जो एक होता है ना पार्टिसिपेशन, जितना पुरुषों का था उससे ज़्यादा कहीं ज़्यादा महिलाओं को देखने के लिए मिल जाता है। कई सारे आंदोलन जब गांधी जी के द्वारा खुद बोला जाता है कि कई सारे आंदोलन में जहाँ पे पेशेंस की जरूरत थी, जहाँ पे एक धैर्य की जरूरत थी कि धैर्य के साथ आप आंदोलन को आगे बढ़ा सको, जो पुरुषों के पास नहीं हुआ करता था, महिलाएं वहाँ पे उसको लीड करती थी। और गांधी जी की जो विचारधारा थी सत्य अहिंसा के बारे में, वहाँ पर कहीं ना कहीं खरे तौर पर उतरती है महिलाएं, जो यहाँ पे हम देख के देखते हैं। तो महिलावादी इतिहास लेखन किस प्रकार की रही, क्या उन्होंने प्रेजेंट किया, ये भी एक टॉपिक इंपॉर्टेंट रहता है। एक साथ साथ यहाँ पे आपको ये भी टॉपिक देखने के लिए मिल जाता है परंपरागत इतिहास लेखन के बारे में। एक परंपरागत इतिहास लेखन है क्या, जो पुरुषों से चलता आ रहा है, ठीक है, मतलब एक पीढ़ियों से चलता आ रहा है, तो एक परंपरागत तौर पे किस तरीके से इतिहास लिखा जाता है, क्या तरीका है, किस तरीके से प्रेजेंट करना, वो पर कुछ खास टॉपिक नहीं रहता। महिलावादी इतिहास लेखन का जो टॉपिक है ये आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। साथ साथ यहाँ पे हम बात करूँ चैप्टर नंबर 18 की ओर, जहाँ पे हम बात करते हैं इतिहास में नस्ल के बारे में। अब नस्ल है क्या, इतिहास के अंदर में नस्ल है क्या, तो यहाँ पे दो क्वेश्चन बनकर आते हैं।
औपनिवेशिक प्रभुत्व और नस्ल की अवधारणा को लेकर कि उपनिवेशवादी जो पूरी विचारधारा था उसके किस तरह से अधिपत्य जमा, उसके अंदर में नस्ल की अवधारणा किस तरह से विकसित हुई, ठीक है। आप देखो भारत के अंदर में आपने देखा होगा जाति व्यवस्था के आधार पर बटे हुए थे लोग, रंग के आधार पर बटे हुए थे लोग, ठीक है, गोरे काले जाति गांव देहात इसके आधार पर बटे हुए थे। साथ ही साथ इसका फायदा सेम उपनिवेशिक जो सत्ताधारी थे उन्होंने भी उसको लिया और सेम एज इट इज उन्होंने बढ़ा किया उसको। और ऐसा नहीं था कि सिर्फ भारत के अंदर में चीज़ें थी, कई बार आज की जो आधुनिक मीडिया है ना, जो विदेशी मीडिया है, वो भारत के अंदर में तो दिखाती है कि भारत के अंदर में गरीबी है, भारत के अंदर में चारों तरफ कूड़ा है, गंदगी है, ये है, चोर मारपीट, ठीक है, क्राइम रेट बढ़ रहा है, बट सेम चीज़ वो अपने देशों की नहीं दिखाते या बाहरी देशों की नहीं दिखाते, ठीक है। अगर आप अमेरिका कभी जाओगे, या मैंने कई सारी वीडियोस में देख रखा है, ठीक है, कई सारे प्रो पॉडकास्ट मैंने सुन रखा है कि किस तरह की उनकी हालत है, कितने बैगर्स हैं वहाँ पे, कितनी चोरी चमारी होती है, कितना ज़्यादा चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो वो चीज़ें, एक अभी कल मैं एक वीडियो देख रहा था हाल ही फिलहाल का आपके साथ अगर मैं शेयर करूँ तो, एक कोरिया का लड़का था जो बिहार के अंदर में रहता है, भोजपुरी बोलता है। आपने कई बार यूट्यूब चैनल पे देखा होगा, रील वील के अंदर में स्क्रॉल करते समय आपको मिल गया होगा, क्योंकि वो बंदा भोजपुरी बहुत अच्छा बोलता है, रहने वाला कोरिया का, पर बिहार के अंदर में स्टडी पर्पज़ या जॉब पर्पज़ से रहता है, ठीक है, बहुत अच्छा भोजपुरी बोलता है। तो वो बोलता है कि अगर आप अमेरिका के शिकागो या कहीं और जाके रहते हो ना किसी जगह, तो आपका जो जान का खतरा है ना आपका ज़्यादा है, ठीक है, आपका जान का खतरा ज़्यादा है, आप सर्वाइव कर पाओ अच्छे से तरीके से दस साल रह पाओ, वो बहुत मुश्किल है। पर भारत का जो सबसे ज़्यादा नक्सलवादी एरिया था ना बिहार के कई सारे इलाके, कहता वहाँ पे मैंने दस साल से ज़्यादा रहा और मेरे मतलब ना वो अपने गांव से ज़्यादा जहाँ से वो बिलोंग करता है ना वहाँ से कहीं ज़्यादा जान पहचान के लोग यहाँ पर हैं, ठीक है, वो प्योर भोजपुरी बोलता है। तो किस तरीके से नक्सलवाद है, किस तरीके से उसको दिखाया गया, नक्सलवाद अलग है, ठीक है। नक्सलवाद मतलब क्या है, आत, जो एक तरह से आतंकवाद का छोटा रूप, इंडियन वर्जन, जिसको हम नक्सलवाद कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे नस्ल की बात कर रहे हैं, नस्ल रंग भेद नहीं, नस्ल की बात कर रहे हैं, ठीक है, रंग भेद जातीय आधार पर जो होता है नस्ल भेद, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। चैप्टर नंबर उन्नीस जहाँ पे हम बात करते हैं उपनिवेशवादी इतिहास लेखन के बारे में। अब देखो इतिहास को ना अलग अलग लोगों के द्वारा अलग अलग तरीके से प्रेजेंट किया गया। जी जो भी इतिहासकार जहाँ का था उसने अपने हिसाब से उस इतिहास को प्रेजेंट किया कि हमारे यहाँ पे इस तरीके से होता है और ये चीज़ें सही है, तो उसके हिसाब से दर्शाया गया, ठीक है। तो यहाँ पे अलग अलग इतिहासकार के द्वारा में अलग अलग तरीके से इतिहास को प्रेजेंट किया गया। अब यहाँ पे टॉपिक बनकर यही आता है कि उपनिवेशवादी इतिहास लेखन है क्या। तो उपनिवेश काल के अंदर में जब आपका गुलामी का दौर चल रहा था ना, तो उस टाइम के जो इतिहासकार थे उन्होंने किस तरीके से अपना इतिहास दर्शाया, ठीक है, किस तरीके से लोगों को हायर किया इतिहास लिखने के लिए कि ये इस तरीके से प्रेजेंट करो। तो उपनिवेशवादी इतिहास लेखन है क्या, ये आपको बताना रहता है, ठीक है, समझ में आता है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी जहाँ पे हम बात करते हैं राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के बारे में। अब राष्ट्रवादी इतिहास लेखन है क्या, तो यहाँ पे क्वेश्चन बनकर यही आता है कि राष्ट्रवादी इतिहास लेखन क्या है और उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के अंदर में डिफरेंस क्या है।
देखो, राष्ट्रवादी इतिहास लेखन के अंदर में एक राष्ट्र को सर्वोपरि माना जाता है कि सभी चीजों से ऊपर, सबसे ऊपर हमारा राष्ट्र है और उसी को सर्वोपरि मानकर वो चलते हैं। ठीक है, समझ में आता है। सर्वोपरि किसको मानते हैं? राष्ट्र को मानते हैं, अपने देश को मानते हैं। आप अगर आपके देश के लिए आपकी भावना अगर विकसित हो जाए कि हाँ ये चीज़ है, अगर आपने अब कभी इसराइल और हमास की वॉर को फॉलो अप किया है, ऑनलाइन न्यूज़ पे देखा है या कहीं पे भी देखा है, तो आपको ये न्यूज़ ज़रूर सुनने के लिए मिलता होगा कि इसराइल के लोग जहाँ भी कहीं भी रहते हैं, अगर भारत में है, पंजाब हरियाणा कहीं भी रह रहे हैं या विदेश में किसी और कंट्री में रह रहे हैं, तो जितने भी लोग हैं ना, सभी लोग अपने देश पहुँच रहे हैं, इसराइल पहुँच रहे हैं। उनका ये मानना है ना कि पूरे दुनिया में अगर कोई भी बंदा इजरायली है और किसी भी जगह पर रहता है, यहूदी है, तो वो कहीं ना कहीं वो इसराइल का नागरिक हो, ये मान के चलते हैं। अगर हम इंडियन जो हैं, हम भारतीय लोग हैं, हम भी यही मान लें कि अगर कोई भी हिंदू कोई भी हिंदू किसी भी कंट्री में रहता है तो कहीं ना कहीं वो भारत का नागरिक है और भारत उसके लिए आवाज़ उठाएगा। अगर ये मान के चले ना, तो शायद जो बांग्लादेश के अंदर में हिंदुओं की संख्या खत्म हो गई ना, ना के बराबर रह गई, वो कभी नहीं होती। पाकिस्तान के अंदर में जो जुर्म होते हैं हिंदुओं के ऊपर में, वो कभी नहीं होता। इसका रीजन सबसे बड़ा ये है ना कि हमारे अंदर में राष्ट्रवाद की जो राष्ट्रवाद की जो भावना उतनी बड़ी नहीं है। वो कंट्री को तो लेकर हम बात करते हैं कि भारत माता की जय, ये सारी चीजें, पर वो राष्ट्रवाद के अंदर में अपने लोगों को इंक्लूड नहीं करते। पर अगर आप इसराइल को देखोगे, इसराइल की पॉलिसी और इसराइल के लोगों की पॉलिसी राष्ट्रवाद को लेकर एकदम क्लियर है। इसराइल का मानना है कि अगर पूरे विश्व के अंदर में कोई भी व्यक्ति अगर यहूदी है तो हमारा देश का नागरिक है, और इसराइल के लोगों का भी यही मानना है कि अगर हमारे देश को लेकर किसी ने भी कुछ भी बोला तो मतलब हमारे लिए खराब है। ठीक है, ये मानकर चलते हैं और उसी के आइडियोलॉजी के ऊपर में वर्क करते हैं। प्रॉपर राष्ट्रवाद की आपको भावना इसराइल के अंदर में देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये वाला चैप्टर आपका इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे पूछा जाता है क्वेश्चन राष्ट्रवाद के बारे में। कई बार जो क्वेश्चन इसके अंदर में ये भी बनकर आ जाता है कि राष्ट्रवाद और उपनिवेशवाद के अंदर में क्या डिफरेंस है, इस तरीके से भी क्वेश्चन बनकर आता है। देखो चैप्टर नंबर ट्वेंटी वन, जहाँ पे हम बात करते हैं संप्रदायवादी प्रवृत्तियों के बारे में। संप्रदायवादी प्रवृत्तियां हैं क्या, किस तरीके से विकसित हुई, ठीक है, संप्रदायवादी इतिहास लेखन है क्या, और संप्रदायवादी इतिहास लेखन के अंदर में उपनिवेशवादी और संप्रदायवादी इतिहास लेखन किस प्रकार से होता है, राष्ट्रवादी और संप्रदायवादी इतिहास लेखन होता क्या है। तो ये टॉपिक आपके इस वाले चैप्टर के अंदर में इंपॉर्टेंट रहते हैं। नॉर्मल एक पूछा जाता है टॉपिक संप्रदायवादी इतिहास लेखन। अगर ऊपर के दो टॉपिक में से आ रहे हैं क्वेश्चन, ठीक है, मतलब ये चैप्टर नंबर 19 और चैप्टर नंबर 20 में से आ रहे हैं, तो इसमें से चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। और पिछले काफी समय से संप्रदायवादी इतिहास लेखन के अंदर में से टॉपिक आपको पूछते हुए नहीं देखने के लिए मिल जाता, ठीक है, कुछ खास टॉपिक रहता नहीं है। चैप्टर नंबर 22 जिसके अंदर में हम बात करते हैं मार्क्सवादी दृष्टिकोण के बारे में। मार्क्सवादी दृष्टिकोण है क्या, ठीक है, भारत के अंदर में जो मार्क्सवादी के संदर्भ में किस तरह से इतिहास लेखन किया जाता है, मार्क्सवादी दृष्टिकोण को लेकर इतिहास लेखन किस तरीके से किया गया, जो मार्क्सवादी इतिहासकार थे डी डी कोसाम्बी, उसके उनके द्वारा क्या चीजें प्रेजेंट की गई, ठीक है, भारत के अंदर में नवजागरण का काल किस तरह से शुरुआत हुआ, नवजागरण है क्या भारत का, ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये भी टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। कई बार आपको ये वाला क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आपके असाइनमेंट में भी कई बार पूछा गया है कि डी डी कोसाम्बी ने मार्क्सवादी इतिहास लेखन के अंदर में किस तरीके से प्रेजेंट करी, डी डी कोसाम्बी की क्या विचारधारा थी मार्क्सवाद को लेकर, ये आपको बताना रहता है। इतिहास लेखन के अंदर में जो मार्क्सवादी, अब देखो अगर मान लो मैं बीजेपी की विचारधारा से आज के समय को अगर मैं बताऊँ, मैं बीजेपी की विचारधारा से बहुत ज़्यादा प्रभावित हूँ, अगर मैं उसका कोई भी इतिहास लिखूंगा ना, आज की गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ के बारे में बात करूंगा, तो कहीं ना कहीं मेरा जो ज़्यादातर झुकाव होगा ना बीजी बीजेपी गवर्नमेंट की तरफ होगा। रीज़न इसका ये है कि जो मेरी आइडियोलॉजी है ना, कहीं ना कहीं इम्पैक्ट है बीजेपी गवर्नमेंट से, ठीक है, बायस्ड होगी मेरी आइडियोलॉजी, कहीं ना कहीं बायस्ड होगी बीजेपी गवर्नमेंट को लेकर। वहीं पर एक व्यक्ति को आप लेकर आओ जो कांग्रेस गवर्नमेंट को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करता है, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं अगर हिस्ट्री लिखेगा तो वो कांग्रेस गवर्नमेंट की तरफ झुकाव करके लिखेगा। सेम चीज़ यहाँ पे देखने के लिए मिलता है कि जो भी इतिहासकार थे, जिसकी विचारधारा जिस विचारधारा से मैच करती थी तो वो उसी तरफ से लिखता था। पर इतिहास लिखने के अंदर में सबसे मेन चीज़ क्या होता है कि अपने आप को न्यूट्रल रखकर, ठीक है, बीच में रखकर हिस्ट्री लिखना, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहता है। अगर आप बीच में रखकर इतना इतिहास लिख रहे हो तो आप सही तरीके से बता पाओगे, पूरे फैक्ट के ऊपर में बात कर पाओगे, और यही इंपॉर्टेंट चीज़ रहती है, ठीक है। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर ट्वेंटी थ्री, जहाँ पे हम बात करते हैं कैम्ब्रिज स्कूल के बारे में। कैम्ब्रिज स्कूल की विचारधारा है क्या? देखो, कैम्ब्रिज स्कूल की अगर विचारधारा की बात करोगे ना, तो कैम्ब्रिज स्कूल कोई स्कूल जैसा नहीं है, मतलब एक स्कूल के अंदर में एक इतिहास का ग्रुप है, हिस्ट्री हिस्ट्रियन का ग्रुप है, और इस इतिहासकार के ग्रुप के अंदर में ज़्यादातर जो लोग थे ना, ईस्ट इंडिया कंपनी के जो लोग थे वही शामिल थे, अधिकारी लोग शामिल थे जो इतिहास लिखा करते थे, अलग अलग चीज़ों पर टिप्पणी किया करते थे, और कहीं ना कहीं इन्होंने जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो पूरा कार्यकाल था उससे प्रभावित थे, ठीक है। वो ईस्ट इंडिया कंपनी ब्रिटेन के शासनकाल को, साम्राज्यवाद को अप्रिशिएट करते थे, उपनिवेशवाद को अप्रिशिएट करते थे, उसको इन्होंने बढ़ा चढ़ाकर दिखाने की कोशिश करी। तो ये कैम्ब्रिज स्कूल का भी टॉपिक अच्छा टॉपिक रहता है और कई बार एग्जाम में आ जाता है। चैप्टर नंबर ट्वेंटी फोर, जहां पे हम बात करते हैं जनोमुखी इतिहास के बारे में। अब जनोमुखी इतिहास लेखन होता क्या है? अब जनोमुखी इतिहास के अंदर में हम बात करते हैं जनता को, आम जनता, जो आम जनता है ना, आम लोग। अब देखो, मुकेश अंबानी के बारे में सब जानते हैं, ठीक है, अडानी के बारे में सब जानते हैं, बड़े बड़े जो सेलिब्रिटी है उनके बारे में सब जानते हैं, उनके बारे में सब लिखना चाहते हैं। पर एक आम व्यक्ति रात को भूखा सो रहा है, क्या हो रहा है, उसको खाना मिला नहीं मिला, ठंड का टाइम है, कंबल है नहीं कंबल है, किस तरीके से जीवन व्यतीत कर रहा है, रेन बसेरे का इंतजाम है नहीं है सड़क पर रहने वाले लोगों का, इसके बारे में आपको ना सौ अगर न्यूज़ चैनल के वीडियोस देखोगे ना, तब जाके कहीं ना कहीं एक वीडियो आपको दिखेगा। अगर कोई मर वर गया ना कुछ ऐसे इंसिडेंट से, तब दिखेगा भी, अदरवाइज नहीं दिखेगा, ठीक है, सिंपल सी बात है। जैसे आप सलमान खान ने कार चढ़ा दी, ठीक है, एक एग्जाम्पल में लेके चलो आपको, सलमान खान ने कार चढ़ाई फुटपाथ पे जब लोग मरे, डेथ करे उस टाइम पे। अगर ये इंसिडेंट ना उल्टा हुआ होता कि किसी आम व्यक्ति के द्वारा, किसी आम साधारण व्यक्ति के द्वारा, ठीक है, किसी बड़े व्यक्ति के ऊपर में ऐसा हो जाए हो चुका होता, तो अब तक पता नहीं कितने घरों को जला दिया गया होता, ठीक है, कितने घरों को जला दिया गया होता, और पता नहीं उस बंदे को कितनी बार फांसी चढ़ा दी गई होती, तब तक ट्राई एकदम फास्ट ट्रैक पे ना चढ़ाकर तुरंत आज डाला जाता केस, कल तक खत्म हो चुका होता। अभी मैंने सलमान खान का एग्जाम्पल क्यों लिया, तो मैंने अभी एक दो दिन पहले ही ट्विटर पे पढ़ा कि जो सलमान खान का जो जज है ना, जो पूरा जो हेयरिंग सुना था जिन जज ने, ठीक है, तो वो रिटायर होने वाला है। तो अब वो कह रहा है कि भैया मैं रिटायरमेंट से पहले पहले फैसला नहीं कर सकता, तो मैं इसको खत्म करता हूँ, जो दूसरा जज आएगा वो करेगा। अब दूसरा जज का क्या होता है ना, अब वो नया बंदा आएगा, उसको कहानी पता ही नहीं कि क्या चीज़ क्या हुआ, भले वो न्यूज़ सुनकर आया होगा, ठीक है, उसको पूरा कहानी पता होगा, फिर भी वो बोलेगा मुझे तो कहानी पता नहीं है, तो भी पंद्रह साल अपने लगाएगा उसको न्यूज़ को पूरा वेरीफाई करने में, और एक एक चीज़ वेरीफाई कर लेगा जब कुछ, फिर उसके बाद वो बोलेगा यार मेरा तो रिटायरमेंट का टाइम आ गया, अब कोई और बंदा आएगा वो आपकी केस को आगे बढ़ाएगा और फैसला देगा। तो हमारे भारत का कुछ सिस्टम इस तरीके से चलता है। तो यहाँ पे कहने का मतलब मेरा ये है कि दोनों के अंदर में डिफरेंस कितना है। तो यहाँ पे जो जनोमुखी इतिहास लेखन है ना, उसमें आम व्यक्ति को केंद्र बिंदु मानकर, ठीक है, आम जनता को केंद्र बिंदु मानकर लिखा गया इतिहास को हम जनोमुखी इतिहास के अंदर में दिखाते हैं, ठीक है, समझ में आता है। तो दोनों के अंदर में डिफरेंस क्या था वो भी हमने यहाँ पे बात की। साथ ही साथ चैप्टर नंबर 25 की ओर बढ़ते हैं। हमारा चैप्टर नंबर 25 आता है निम्न वर्गीय प्रसंग के बारे में, निम्न वर्गीय इतिहास लेखन क्या है या सबाल्टर्न स्टडीज क्या है, ये क्वेश्चन बनकर आता है। सबाल्टर्न स्टडीज किसे कहते हैं, निम्न वर्गीय इतिहास लेखन किसे कहते हैं। रंजीत गुहा के द्वारा जो इतिहास लेखन की जो विचारधारा विकसित की गई थी, जिसको हम निम्न वर्गीय इतिहास लेखन या सबाल्टर्न स्टडीज के तौर पर लेके चलते हैं, ठीक है। ये एक तरह से ना विकसित विचारधारा था इतिहास को स्टडी करने का, ठीक है, किस तरीके से इतिहास का एक नया पॉइंट ऑफ व्यू एंगल के साथ में स्टडी करना किया जाना चाहिए, ये इसके अंदर में बताया गया, ठीक है। चैप्टर नंबर 26 जहां पे हम बात करते हैं आर्थिक इतिहास के बारे में। आर्थिक इतिहास लेखन होता है क्या, इकोनॉमिक के आधार पर किस तरीके से इतिहास को प्रेजेंट किया गया, इसके अंदर में दो टॉपिक आपके आ जाते हैं, ठीक है। पहला टॉपिक यही रहता है कि पूर्व उपनिवेशिक काल के अंदर में भारत का आर्थिक इतिहास लेखन किस प्रकार का था और आर्थिक इतिहास के अंदर में उपनिवेशवादी और राष्ट्रवादी इतिहासकारों का क्या पॉइंट ऑफ व्यू रहा, ये आपका आ जाता है। कई बार क्वेश्चन ये भी बनकर आता है कि राष्ट्रवादी इतिहासकारों के द्वारा जो आर्थिक इतिहास लेखन उसके बारे में बताइए बताइए। राष्ट्रवादी जो इतिहासकार थे, अगर उनका राष्ट्र आर्थिक इतिहास का एंगल देखोगे तो उन्होंने कहीं ना कहीं ब्रिटिश इंडिया को टारगेट किया, जो ईस्ट इंडिया कंपनी थी उसको टारगेट किया। रीजन ये था कि उन्होंने धन निकासी जैसे प्रपोजल लेकर आए, धन निकासी जैसी व्यवस्था लागू कर दी थी भारत के अंदर में। जितने भी संसाधन थे, हमारे रिसोर्स थे, कच्चा माल था भारत से ले जाते थे और वापस तैयार करके, ठीक है, भारत के अंदर में महंगी कीमतों पर बेचते थे, ठीक है। हमारा जो इंडस्ट्रीज था, वह पर्यावरण था, उसको उन्होंने बहुत जोर शोर से हानि पहुंचाई। तो किस प्रकार का एक राष्ट्रवादी विचारक के द्वारा, ठीक है, यहाँ पे जो आर्थिक इतिहास की विचारधारा को विकसित की गई थी, ये टॉपिक आपका बनकर आ जाता है। चैप्टर नंबर 27 जहाँ पे हम बात करते हैं किसान और मजदूर के बारे में। किसान और मजदूर का इतिहास किस प्रकार से किस प्रकार से लिखा गया किसान और मजदूर का इतिहास लेखन, ये भी चैप्टर इंपॉर्टेंट रहता है आपका, ठीक है। यहाँ पे तीन चैप्टर आपके आते हैं लास्ट में, जहाँ पे हम बात करते हैं जाति, जनजाति और लिंग भेद के बारे में। तो यहाँ पे एक टॉपिक यही बनता है, लिंग भेद क्या है, ठीक है, जो लड़का लड़की किस तरीके से लिंग भेद की जाती है, ठीक है, लिंग भेद आधार पर, जनजाति आधार पर किस तरीके से भेदभाव होता है, क्या नीति अपनाई गई गवर्नमेंट के द्वारा में, तो इन सभी टॉपिक के ऊपर में क्वेश्चन बनकर आता है। अगला टॉप चैप्टर आपका आता है चैप्टर नंबर 29 के अंदर में धर्म और संस्कृति को लेकर कि किस तरीके से धर्म और संस्कृति है, तो भारत के अंदर में संस्कृति का अध्ययन किस प्रकार से किया जाता है। तो कुछ खास चैप्टर नहीं रहते हैं ये वाले, पर चैप्टर नंबर थर्टी की अगर आप बात करो तो यहाँ पे चैप्टर आपका बनकर आता है पर्यावरण विज्ञान और प्रौद्योगिकी के बारे में। इसमें यही पूछा जाता है कि आधुनिक इतिहास के अंदर में प्रौद्योगिकी की भूमिका क्या है, विज्ञान की भूमिका किस प्रकार की है, ठीक है, पर्यावरण की भूमिका किस प्रकार की है, आज के समय में क्या इंपॉर्टेंस है विज्ञान की, किस तरह से तकनीक का विकास हुआ, विज्ञान का विकास हुआ, विज्ञान के आधार पर किस तरीके से चीज़ें बदल रही हैं, ये क्वेश्चन बनकर आते हैं। तो ये पूरा आपका चैप्टर का डिटेल था, जिसके अंदर में किस चैप्टर के अंदर में कौन से टॉपिक आ रहा है ये मैंने बताया, प्रीवियस ईयर के अंदर में कौन से टॉपिक आ रखे हैं, किस तरीके के टॉपिक आने के चांसेस हैं, ये मैंने आपको लिखवाया है। तो आप इसको अगर सही से स्टडी करते हो, सही तरीके से फॉलो अप करते हो तो आपको अच्छे नंबर बन सकते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी स्टूडेंट से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो जरूर देखें, The E Nub के ऊपर में आपको मिल जाएगा। हर चैनल, हर जो सब्जेक्ट का प्लेलिस्ट है उसके अंदर में आपको लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की वीडियो मिलेगी, ठीक है। सॉल्व वीडियो है उसको जो देखोगे तो बहुत आपको बेनिफिट मिलने वाला है। आपका जो सिलेबस है ना ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट कवर हो जाएगा एक वीडियो को देखने के बाद, तो आप उस वीडियो को जरूर देखें। यहाँ पे एक चीज़ सबसे पहले मैं ये भी बात करूँ कि आंसर राइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। जब कभी भी हम पेपर सॉल्व करते हैं ना तो सबसे मेन चीज़ क्या होता है कि आंसर राइटिंग टाइम मैनेजमेंट। अगर आपका टाइम मैनेजमेंट सही है, वर्ड लिमिट आप फॉलो कर रहे हो, तो आंसर राइटिंग बहुत ज़्यादा मैटर करता है। और आपको IGNOU के लिए आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करते हो तब अच्छे नंबर के काबिल हो, आप अच्छे नंबर ला सकते हो। और आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस तब कर सकते हो जब आप लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करो, ठीक है। जितना टाइम बचा हुआ है ना, ये मत देखो कि यार मेरे पास दो दिन बचा हुआ है क्या करूँ, दो दिन बचा है ना, जितना पढ़ा है आपने छोड़ दो उसको। अब यहाँ पे आप फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर को लेकर बैठो, रोज डेली ट्राई करो, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सको, उसमें से कुछ क्वेश्चन छांट लो प्रॉपर तरीके से और उन क्वेश्चन को सॉल्व करो, उन क्वेश्चन को देखो कितना ज़्यादा आप लिख सकते हो, कितने वर्ड में लिख सकते हो। अगर आप ना हज़ार दो हज़ार वर्ड पढ़ के जाओगे तब आप पाँच सौ वर्ड में एक्सप्लेन करके आओ करके आओगे बीस नंबर के क्वेश्चन को। अगर आप घर से ही चार लाइन पढ़ के जा रहे हो तो वहाँ पे आठ लाइन तो उसको बना नहीं पाओगे और दो लाइन कम हो जाएंगे आप। तो उसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा आप स्टडी करके जाओगे तब आप अच्छे से बना पाओगे। तो जो भी टॉपिक है ना, पाँच साल के क्वेश्चन पेपर में से पंद्रह टॉपिक भी अगर आप छांटोगे, ठीक है, या मैंने ऐसे वीडियोस बहुत सारी बना रखे हैं वहाँ से देखोगे तो भी आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। जितने भी व्यूवर्स हैं हमारे The E Nub परिवार से जुड़े हुए, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर करें। The E Nub के ऊपर में MA History से रिलेटेड आपको सारी वीडियोस मिलने वाली हैं टाइम टू टाइम, और साथ ही साथ नब इन्फो पे जितनी भी IGNOU से रिलेटेड अपडेट है, आपके असाइनमेंट, एग्जाम, सभी चीज़ का अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलने वाला है। तो दोनों चैनल को सब्सक्राइब करना है और अपना सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखना है। अगर आपके मन में कोई डाउट हो, क्वेश्चन हो, कन्फ्यूजन हो, तो आप अपने क्वेश्चन को कमेंट बॉक्स में रेज कर सकते हो। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर में। Thank you so much for watching, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.